अगर आपको किसी शादी पार्टी में इंस्टेंट जाना है तो बालों को तुरंत काला करने के लिए मैं बहुत ही ईजी तरीका लेकर आई हूँ, बहुत ही ईजी रेमेडी है। तो इसके लिए सबसे पहले आपने लेना है स्टील की कटोरी। जी हाँ, स्टील का बर्तन ही लेना है या लोहे का बर्तन ले लीजिए। और फिर इसके बाद आपने लेना है कपूर। जी हाँ, कपूर से बहुत ही अच्छा इजी मैं तरीका आपको बताऊंगी बालों को काला करने का। तो आपने इस तरह से हाथ से ही तोड़ लेना है, इसका पाउडर बना लेना है। बहुत ही ईजिली हो जाता है ये इसका पाउडर। और दोस्तों आपने कपूर इस्तेमाल करना है पूजा वाला। जी हाँ, जो हम पूजा घर में इस्तेमाल करते हैं कपूर, वही कपूर आपने इस्तेमाल करना है यहाँ पर। देखिए मैंने पाउडर फॉर्म में इसको बना लिया है। इसको किसी भी उम्र के लोग लगा सकते हैं, चाहे बच्चे हो, बड़े हो, बुजुर्ग हो, कोई भी लगा सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और सबसे अच्छी बात, ये तुरंत रिजल्ट देता है। आप इसको अप्लाई करके बाहर जा सकते हो और इसको वॉश करने का पानी भी इस पर गिरता है ना तो भी ये हटता नहीं है। जी हाँ, बहुत ही अच्छा वर्क करता है ये। और आपने अब इसमें डालना है आंवला पाउडर, ये डालना है। अगर आपकी आपने क्वांटिटी में ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा क्वांटिटी, डबल क्वांटिटी कर दीजिए सबकी, उस हिसाब से आप इसको प्रिपेयर कर सकते हो। और इसको आपने मिक्स कर देना है इस तरह से। मिक्स करने के बाद अब आपने सिंपली क्या करना है, आपने लेनी है माचिस। जी हाँ, समझ ही गए होंगे आप कि हम क्या करने वाले हैं। तो इसको मिक्स करने के बाद आपने माचिस जलानी है और इस सबको जला दीजिए। ध्यान रखिएगा कि आपने कोई ऐसी चीज़ नहीं लेनी है जो जलने वाली हो। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाना है ताकि ये प्रॉपर जल जाए अच्छी तरह से। तो मैट जलने का डर था तो मैंने इसको नीचे ज़मीन पे रख दिया ताकि मैट ना जल जाए मेरा। अगर आप किसी कपड़े के ऊपर भी कटोरी रखोगे तो वो कपड़ा भी जलने का डर रहता है। जी हाँ, मैंने ये ट्रिक आजमाई हुई है तभी मैं आपको बता रही हूँ।
तो देखिए ये जल गया है, अभी भी ये बहुत गर्म है, तो आपने इसको ठंडा होने देना है पहले। तो देखिए ये अच्छी तरह से जल चुका है। अब आपने इसको पाउडर फॉर्म में कर लेना है। दोस्तों ये नेचुरल है, बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है आपके बालों के ऊपर, इंस्टेंट रिजल्ट दिखाता है, विजिबल रिजल्ट है, पहली बार से आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो आपने इसको अच्छी तरह से पाउडर फॉर्म में कर लेना है, इस तरह से स्पून की हेल्प से, चम्मच से, इस तरह से करते हुए। और जब भी आप इसको जलाओगे तो आपने बीच बीच में अच्छी तरह से हिलाते रहना है, ताकि जितने भी हमने चीज़ें इसमें डाली हैं उन सबका पाउडर बन जाए अच्छी तरह से। तो देखिए पाउडर बन करके रेडी है। अब आपने सिंपली क्या करना है, आपने इसमें एक और चीज़ डालनी है। ऑप्शन मैं आपको बता दूंगी, आप इसमें दो चीज़ डाल सकते हो। आप ले सकते हो वैसलीन। जी हाँ, वैसलीन से आपका वाटरप्रूफ रहेगा, ये ये उतरेगा नहीं, जितना मर्जी आप पानी डाल लो, जब तक जब तक उसको वॉश नहीं करोगे शैम्पू से तब तक ये उतरेगा नहीं। और दूसरी चीज़ है एलोवेरा जेल। आप यहाँ पर मार्केट वाला भी इस्तेमाल कर सकते हो और प्लांट बेस्ड भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने मार्केट वाला ही इस्तेमाल किया है। प्लांट बेस्ड से क्या होगा दोस्तों, ये ज़्यादा टाइम वो बाद में चिपचिपा हो जाएगा, तो इसलिए ये इस्तेमाल कर सकते हो। नेचुरल रहता है और बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। तो क्वांटिटी के हिसाब से आप इसमें एक से दो बड़े चम्मच एलोवेरा जेल डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे तीन से चार चम्मच, छोटा चम्मच है ये, तो मैंने वो डाल दिया और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। आप इसको बना करके स्टोर भी कर सकते हो, कहीं भी जाना है आप निकालिए और लगाइए। बस ध्यान रखिएगा कि आपने एयर टाइट कंटेनर में ही बना के रखना है। तो ये देखिए ये बन करके रेडी है। बस ये थोड़ा सा दरदरा है, आपने अच्छी तरह से इसका पाउडर बना लेना है, उसके बाद ही इसको इस्तेमाल करना है। आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से आपने इसको अप्लाई करना है और थोड़ी देर के लिए रख देना है ताकि ये ड्राई फॉर्म में हो जाए। उसके बाद ये उतरेगा नहीं। इस्तेमाल कीजिए और अपना फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। आप सबका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.